हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel A An success point में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम gk के मोस्ट इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चंस को देखेंगे जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखें और अगर आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिए, जिससे हमारी आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा पहला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा चिड़ियाघर कहाँ है? तो भारत का सबसे बड़ा चिड़ियाघर चेन्नई में है। हमारा ऑप्शन डी सही होगा। चेन्नई में भारत का सबसे बड़ा चिड़ियाघर है। हमारा ऑप्शन डी सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला है हमारा, टिस्को का शब्द विस्तार क्या है? तो फ्रेंड्स, टिस्को का शब्द विस्तार Tata iron and steel company limited होगा। हमारा ऑप्शन बी सही होगा। और बात आ दे फ्रेंड्स कि ये टिस्को नाम से जानने वाली यह कंपनी जमशेदपुर में स्थित है और इस कंपनी की स्थापना 1907 ईस्वी में की गई थी। तो आप याद रखिएगा, टिस्को का मतलब क्या होता है? Tata iron and steel company limited. और ये कहाँ पे है? तो जमशेदपुर में है। और इसकी स्थापना कब की गई थी? तो 1907 ईस्वी में गई थी। चलिए हम अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, चिल्ली की मुद्रा क्या है? तो फ्रेंड्स, चिल्ली की मुद्रा पीसो है। हमारा ऑप्शन ए सही होगा। चिल्ली की मुद्रा पीसो, हमारा ऑप्शन ए सही होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे। तो अगला है हमारा, वर्तमान में भारतीय संविधान में कितने अनुच्छेद हैं? तो फ्रेंड्स, वर्तमान में भारतीय संविधान में कुल 470 अनुच्छेद हैं। हमारा ऑप्शन ए सही होगा, 470। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक कौन था? तो फ्रेंड्स, दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक अफगान लोदी था। हमारा ऑप्शन डी सही होगा, अफगान लोदी। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, बुकर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो बुकर पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। हमारा ऑप्शन बी सही होगा, साहित्य के क्षेत्र में बुकर पुरस्कार दिया जाता है। हमारा ऑप्शन बी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, भारत देश का पहला ऑनलाइन समाचार पत्र कौन सा है? तो फ्रेंड्स, भारत देश का पहला ऑनलाइन समाचार पत्र द हिंदू है। हमारा ऑप्शन डी सही होगा, द हिंदू। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए कम से कम कितनी आयु होनी चाहिए? तो फ्रेंड्स, लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए कम से कम 25 वर्ष होनी चाहिए। हमारा ऑप्शन सी सही होगा।
ऑप्शन सी। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, मथुरा किस नदी के किनारे स्थित है? तो फ्रेंड्स मथुरा यमुना नदी के किनारे स्थित है। और बात करें मथुरा किस राज्य में स्थित है, तो मथुरा उत्तर प्रदेश राज्य में है। उत्तर प्रदेश राज्य में मथुरा है। और मथुरा किस नदी के किनारे स्थित है? तो यमुना नदी के किनारे स्थित है। ऑप्शन बी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है हमारा, सर्वोच्च न्यायालय की न्यायाधीश की अधिकतम आयु कितनी होती है? तो फ्रेंड्स सर्वोच्च न्यायालय की न्यायाधीश की अधिकतम आयु पैंसठ वर्ष होती है। हमारा ऑप्शन बी सही होगा, पैंसठ वर्ष होती है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो फ्रेंड्स राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु 35 वर्ष होनी चाहिए। हमारा ऑप्शन सी सही होगा, 35 वर्ष होनी चाहिए। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, भारतीय संविधान में मूल अधिकार किस देश के संविधान से लिया गया है? तो फ्रेंड्स भारतीय संविधान में मूल अधिकार अमेरिका देश के संविधान से लिया गया है। हमारा ऑप्शन डी सही होगा, अमेरिका। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, भारत में आने वाले प्रथम ईसाई धर्म प्रचारक कौन थे? तो फ्रेंड्स भारत में आने वाले प्रथम ईसाई धर्म प्रचारक सेंट थॉमस थे। हमारा ऑप्शन ए सही होगा, सेंट थॉमस। हमारा ऑप्शन ए सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, भारत में मुद्रा की छपाई किसके द्वारा की जाती है? तो भारत में मुद्रा की छपाई भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा की जाती है। हमारा ऑप्शन सी सही होगा, भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा भारत में मुद्रा की छपाई की जाती है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, वर्तमान में चीन के राष्ट्रपति कौन है? तो वर्तमान में चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग है। हमारा ऑप्शन डी सही होगा, शी जिनपिंग जो वर्तमान में अभी चीन के राष्ट्रपति हैं। हमारा ऑप्शन डी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न होगा हमारा, भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो फ्रेंड्स भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति बोध गया में हुई थी। हमारा ऑप्शन ए सही होगा, बोध गया में भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। और बता दें फ्रेंड्स बोध गया ये बिहार राज्य में स्थित है। हमारा ऑप्शन ए सही होगा, बोध गया। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? तो फ्रेंड्स गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था। हमारा ऑप्शन डी सही होगा, गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था। हमारा ऑप्शन डी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, आर्य समाज की स्थापना किसने की? तो आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती ने की। हमारा ऑप्शन सी सही होगा। और बात करें फ्रेंड्स आर्य समाज की स्थापना कब हुई, तो इसकी स्थापना 10 अप्रैल 1875 ईस्वी में आर्य समाज की स्थापना की की गई, 1875 ईस्वी में। और किसने की? तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने की। हमारा ऑप्शन सी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, बिहू किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? तो फ्रेंड्स बिहू असम राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है। हमारा ऑप्शन ए सही होगा, असम राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार बिहू है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, पोंगल किस राज्य का त्यौहार है? तो पोंगल तमिलनाडु राज्य का त्यौहार है। हमारा ऑप्शन सी सही होगा, पोंगल तमिलनाडु राज्य का त्यौहार है। हमारा ऑप्शन सी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? तो फ्रेंड्स इंकलाब जिंदाबाद का नारा भगत सिंह ने दिया। हमारा ऑप्शन ए सही होगा, भगत सिंह ने इंकलाब जिंदाबाद का नारा दिया था। हमारा ऑप्शन ए सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है हमारा, जलियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ हुआ था? तो फ्रेंड्स जलियांवाला बाग हत्याकांड अमृतसर में हुआ था। हमारा ऑप्शन सी सही होगा। और बात करें ये हत्याकांड कब हुआ था, तो ये हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 ईस्वी को हुआ था। और कहाँ पे हुआ था? तो अमृतसर में हुआ था। याद रखिएगा अच्छे से। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? तो फ्रेंड्स पंजाब केसरी लाला लाजपत राय को कहा जाता है। हमारा ऑप्शन ए सही होगा, लाला लाजपत राय को। हमारा ऑप्शन ए सही होगा, जिन्हें पंजाब केसरी कहा जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? तो फ्रेंड्स भारत की पहली महिला राज्यपाल सरोजनी नायडू थी। और बात करें ये कहाँ की बनी थी, तो ये उत्तर प्रदेश की राज्यपाल बनी थी, जो पहली बार बनी थी, सरोजनी नायडू। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो अगला प्रश्न है हमारा, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की? तो फ्रेंड्स ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राममोहन राय ने की। हमारा ऑप्शन ए सही होगा, राजा राममोहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना की। और बात करें इन्होंने कब की, तो इन्होंने 1828 ईस्वी में ब्रह्म समाज की स्थापना की, 1828 ईस्वी में, और राजा राममोहन राय ने की। हमारा ऑप्शन ए सही होगा। अगर फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और हमारे साथ इसी तरह बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।